पर्मेशन के शरापों को तोड़ने के लिए बाइबल में एक वाइदा दिया परमेश्वर कहता उस वाइदों को ध्यान से देखो परमेश्वर ने तुम्हें पृतिक्याएं दियें तुम्हें वाइदे दियें ताकि तुम उस सडाहट से छूट जाओ आपकी लाइफ में, आपकी मिनिस्ट्री में, आपके बिजनस में, आपकी फैमिली में मेरे कल्स बढ़ते हैं जैसे जैसे आप स्वरकिय सभभाव में बढ़ते हो उसने कहा ईश्वर ये सभभाव में संभागी हो जाओ कैसे कैचण परमेश्वर ने तुम्हे पृतिङ्याइं दी हैं, और परमेश्वर की पृतिग्या है कि अगर तू क्रूज की और देखेगा, तू श्रापों से छूट जाएगा, शैतान से छूटेगा, मृत्यू से छूटेगा, बिमारियों से छूटेगा, ये किसकी पृतिक्या है, परमेश्वर की, आप किसी बाबा के पास नहीं आये हो, जो बाबा बड़ा पावरफुल है, जो भक्ति कर कि आतान लोगों को चंगा करता है, नो, नो, मेरी भक्ति से आप चंगे नहीं हो रहे हो, मैं भी आप ही के जैसा था, आप इश्यू मसी के नाम में और उसके विश्वास को दरा हील हो रहे हो, सुनो ध्यान से, अब उसने कहा, उन पृतिग्याओं को ध्यान से देखो, परम सवा के खोजियों के किसी भली वस्तु की कमी ना होगी, कहता है, मैं तुम्हें सिर बनाओंगा पूंच नहीं, तुम्हें अगवा बनाओंगा पूंच नहीं, कितनी उसने लिखा, उसने बड़ी कहता है, प्रेश्यस इंग्लिश में लिखा, बड़ी प्रेश्यस बड़ी क शिरू हो गए आंख बननी शिरू हो गई उसने का मेरे कोड़े खाने से तुम चंगे यह बहुं मुल्य प्रितिक्या है यह हर हर जात और धरम से उपर की मैं बात कर रहा हूं मैं क्रिश्चन सिख हिंदू धरम की बात नहीं कर रहा हूं अमे आपको परमेश्र की बात कर रहा हूं जो ना किसी जाती कैना किसी धरम कै उसने का मैने तुम्हें बड़े वाईदे दिये अगर तुम अपना ध्यान उन वाईदों पे लगाओ अगर यूथ लगाए अपना वाईदों पे ध्यान की जीजस ने मुझे एक्सेलेंस जीने के लिए बुलाया, उसने मुझे मेरे काम में पर्फेक्ट होने के लिए बुलाया, उचा जाने के लिए बुलाया, मुझे ब्लेस करने के लिए बुलाया, कहता है फिर तुम उस सडाहट से छूट जाओगे, जो बुरी अभिलाशाँ से होती, तुम अपने आपको फ्री करते जाओगे और इश्वरियस सभाव में से भागी हो जाओगे किता मैं संसार की सब जातियों में से तुम्हें श्रेष्ट करूगा एक्सलेंट नंबर वन करूँगा यह प्रतिक्या है आज एक मदर वेभीचार में उसे बड़ा अच्छा लग रहा है उसके पती का गर्फरेंड अलग है उसका बॉइफरेंड अलग है लेकिन जब उसकी लड़की ऐसा कर रही है अब वो सड़ रही उसे फील हो रहा है उसे भ जो बुरी अभिलाशाओं से होती इसका मतलब अगर मेरी बुरी अभिलाशा लस्ट वो सिग्रिट पीने की हो सकती शराब पीने की हो सकती लड़कियों को देखने की हो सकती पैसे का लस्ट हो सकता है कहता अगर यह तुम में है तो सडाहट भी होगी यानि दिके होगा तु कहीं बच्चों में, कहीं रिलेशन्शिप में, कहीं अपनी चर्च में, फिर तुम बोलोगे यह क्यों नहीं हो रहा, वो क्यों नहीं हो रहा, खुदा सुनता क्यों नहीं, मेरा काम होता क्यों नहीं, कहता अगर तुम बड़ी प्रितिक्याओं को देखो, प्रेश्यस वन, जब बुरी अभिलाशा आते है, वो गंदा देखने की हो, किसी को नीचा करने की हो, अपनी धरानी को नीचा दिखाने की हो, जब हाथ में पावर हो, उसको मिस्यूज करने की हो, कहता तुम करो, तुम को कि तुम फ्री विल इंसान हो, पर कहता तुम सडोगे, सडाहट होगी, दिके होगा, तुम फ्रूट सड़ जाता है, तुम्हारी लाइफ सड़ जाएगा, बच्चों के साथ रिष्टा सड़ जाएगा, बॉडी सड़ जाएगा, पैसा सड़ जाएगा, तुम बोलोगे ये क्या हो रहे है, दिके क्यों हो रहे है, ये सडाहट क्यों हो रही, परमि करना किसे चीज के लिए उस अपने अंदर लौइट इन्दर बरत न वो गंद ब्रूर्फिल ऻोऑ प्रशार खाकर सिट भीनिएी अबी उस इक्ड़ट का ध्यान एवी एंग न FER गर जाती ही कुछ ऐसा काम करने कि सी को लस्त है अपने हाथों पर कंट्रोल नहीं यंग लड़कों को अपने मन पे कंट्रोल नहीं यह लस्ट है कहता जब लस्ट होगा तो सडाहट होगी पर कहता कहता परमेश्वर ने तुम्हें बड़ी पृतिग्याएं दी उसका रीजन क्या? कहता इसलिए दी है कि तुम सडाहट से छूट जाओ तुम्हारे मरे हुए वो फल, करब, परिवार, बिजनस उस सडाहट से छूट जाएं और जीवित हो जाएं हलिलुया